जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं कृष्णा और आप सभी का स्वागत करता हूं Abhyasonlineclass के इस नए वीडियो में। तो दोस्तों हम आज इस नए सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है दोस्तों जीके कैप्सूल, और ये इस वीडियो सीरीज़ का दोस्तों पहला नंबर का पार्ट है। इस पार्ट में हम देखेंगे 200 महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान, वो भी वन लाइन प्रकार का। तो एक क्वेश्चन रहेगा, उसका फट से आंसर, फिर क्वेश्चन, फिर फट से आंसर। तो लगातार दोस्तों बहुत ही कम समय में 200 क्वेश्चन को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह दोस्तों। तो आप जितने भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उसका आपका प्रिपरेशन 100% होने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो लंबा हो सकता है तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 200 महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें पूरी तरीके से जितने भी प्रश्न होंगे सभी जियोग्राफी के प्रश्न होंगे। तो दोस्तों आप जो है कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो सीरीज़ कैसा लगने वाला है। तो चलिए एक एक करके सभी प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न है दोस्तों, भारत के किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जो है, अ, भारत का वह स्थान जिसे सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है, तो दोस्तों वह है सियाचिन। तो दोस्तों आपको बताना है कि सियाचिन जो है भारत में कौन सा जो राज्य है वहाँ पास आता है, ठीक है। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? तो अक्साई चीन कहलाता है, जो कि जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में आता है। किस राज्य में, किस राज्य को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? तो वह अरुणाचल प्रदेश को। तो अरुणाचल प्रदेश को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था। कोरी निवेशिका कहाँ स्थित है? तो कच्छ का रण में स्थित है। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारत किस द्वीप का अंग था? तो जम्बू द्वीप का अंग था। राजस्थान की गंगा नहर को पानी किस नदी से प्राप्त होता है? तो सतलज नदी से प्राप्त होता है। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? तो तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। सरदार सरोवर किस राज्य में स्थित है? तो सरदार सरोवर बांध जो है गुजरात में स्थित है। तरौनी तेल शोध कारखाना किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये ऑयल रिफाइनरी बिहार में स्थित है। ब्राज़ील स्थित अमेजन बेसिन के वन क्या कहलाते हैं? तो सेल्वा कहलाते हैं। अफ्रीका में आसवान बांध किस नदी पर है? तो वह नील नदी पर स्थित है। तो दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी है, आपको पता होगा। नेक्स्ट है, रबात किस देश की राजधानी है? तो मोरक्को की राजधानी है। भारत के किस क्षेत्रफल में वनों का आच्छादित है? तो दोस्तों 752.3 लाख हेक्टेयर है। देश में कितनी बाघ परियोजनाएं कार्यरत है? तो वर्तमान में दोस्तों आज के डेट में 53 बाघ परियोजनाएं भारत में कार्यरत है। फ्री टाउन किस देश की राजधानी है? तो दोस्तों फ्री टाउन किस देश की राजधानी है? तो यह है सियारा लियोन की राजधानी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भूभाग आवेष्टित देश कौन सा है? तो वह है मंगोलिया।
करीबा बांध कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा करीबा बांध जो है ज़ाम्बिया में ज़ैम्बेज़ी नदी पर स्थित है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, आप मुझे बताइए कि ज़ाम्बिया किस महाद्वीप में आता है। विश्व प्रसिद्ध उलांग किस्म की चाय किस देश में पैदा की जाती है? तो तवाइन में पैदा की जाती है। स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित नगरों के नाम क्या है? तो स्वेज तथा पोर्ट सईद। बुल्गारिया की राजधानी क्या है? तो सोफिया जो है बुल्गारिया की राजधानी है। वक्रेश्वर ताप विद्युत केंद्र किस राज्य में है? तो पश्चिम बंगाल में है। एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? तो जोधपुर में स्थित है। दक्षिण अमेरिका का द्वार किसे कहा जाता है? तो वेनेजुएला को जो है दोस्तों दक्षिण अमेरिका का द्वार कहा जाता है। तो वेनेजुएला करेक्ट आंसर हो जाएगा। वन विज्ञान एवं तकनीकी संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये बेंगलोर में स्थित है। पश्चिम बंगाल का टीटामंग पेपर मिल्स भारत के अग्रणी कारखानों में से एक है। इसकी स्थापना कब हुई है? अठारह सौ इक्यासी में इसकी स्थापना हुई है। किशनगंगा किस नदी की सहायक नदी है? तो झेलम नदी की सहायक नदी है। वेम्बनाड झील कहाँ स्थित है? तो दोस्तों केरल में स्थित है। इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है ये प्रश्न को। डायमंड हार्बर तथा सॉल्ट लेक सिटी स्थित है। तो दोस्तों ये कहाँ स्थित है? तो डायमंड हार्बर कोलकाता में स्थित है। बैरोमीटर का पारा यथावत नीचे गिर जाने पर किस प्रकार का मौसम का संकेत देता है? तो तूफानी मौसम का संकेत देता है, चक्रवाती मौसम का संकेत देता है। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारित की गई थी तो को इसके द्वारा की गई थी? रेडक्लिफ रेखा के द्वारा। गोबी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये गोबी जो है मंगोलिया में स्थित है, आप सभी को पता होगा इस बारे में। सोफिया किस देश की राजधानी है? तो थोड़ी देर पहले मैंने बताया बुल्गारिया की जो है दोस्तों राजधानी है। मरुस्थलीय राष्ट्रीय पार्क उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित हुआ है। बताइए कि यह राजस्थान के किस स्थान के किस जिले में है? तो दोस्तों ये जो है बाड़मेर व जैसलमेर में स्थित है। धौलीगंगा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो यह जोधपुर में स्थित है। राजस्थान के एक कृषि अनुसंधान केंद्र द्वारा तैयार की गई संकर बीज की नई किस्म डबल जीरो किस फसल की है? तो यह सरसों की है। ठीक है, तो आप इस चीज़ को याद रखिए, डबल जीरो किस फसल की है? तो यह है दोस्तों सरसों की है। किस भूगोलवेत्ता को मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है? तो फ्रेडरिक रेडटेल को जो है जन्मदाता माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्ली किसके लिए विख्यात है? तो यह स्वर्ण उत्पादन के लिए विख्यात है। थारू लोगों का निवास कहाँ है? तो यह उत्तराखंड में है। भगवाननगर में किस ऊर्जा के उत्पाद की सर्वाधिक संभावनाएं हैं? तो ज्वारीय ऊर्जा। सुपीरियर झील और ह्यूरन झील के बीच में सेंट मेरी प्रपात के बचने के लिए नहर बनाई गई है, तो वो कौन सी नहर है? सुनहर है। लैंड ऑफ रिसिन सन के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो वह है जापान।
राजस्थान इंदिरा नहर किस नदी से निकलती है? तो सतलज नदी से निकलती है। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो नर्मदा नदी पर बनाया गया है। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। उच्च दाब क्षेत्र में भूमध्य सागर की ओर चलने वाली पवनें होती है तो व्यापारिक पवनें होती है। सिवान, झरिया, कुद्रेमुख तथा सिंहभूम में से लौह क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों इन सभी क्षेत्रों में लौह मुख के लिए कुद्रेमुख जो जगह है वो है ओजोन परत स्थित है। तो यह ओजोन परत समताप मंडल में स्थित है। सभी मंडल आपको पता होना चाहिए। पृथ्वी की निकटतम दूरी का ग्रह कौन सा है? तो वो है शुक्र। मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर दोपहर के सूर्य का उन्नयन होता है तो छियासठ दशमलव पाँच डिग्री पर होता है। वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाती है? तो चंद्रशेखर सीमा कहलाती है। मरुस्थलीय पौधों की जड़ें किस कारण से लंबी हो जाती है? तो जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती है। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी क्या है? तो अबू धाबी जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। केंद्र खनन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह धनबाद में स्थित है। भूगोल में नवनियतिवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो जी टेर ने किया है। किस तिथि को सूर्य मकर रेखा पर होता है जिससे दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन तथा उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ी रात होती है? तो वह है 22 दिसंबर। तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन राज्य के किस राज्य में होता है? तो आंध्र प्रदेश में। भारत का द्वीपों सहित समुद्री सीमा की कुल लंबाई कितनी है? तो 7516.5 किलोमीटर है। भारत के कुल भूभाग का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो लगभग 11% भाग जो है दोस्तों पर्वतीय है। तो ये बहुत ही सिंपल सा है, ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है। दक्षिणी ध्रुव पर जाने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन है? तो एमडरसन नॉर्वे के रहने वाले हैं, जो पहली बार जो है दक्षिणी ध्रुव पर गया था। विश्व में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित उस ज्वालामुखी का नाम बताइए जिसकी ऊंचाई 6960 मीटर है, तो वो है अकोकांगुआ। ठीक है, तो जो है दोस्तों आपको बताना है कि अकोकांगुआ कौन सी ज्वालामुखी है, मतलब ये कौन सा देश में है। ग्रीनलैंड तथा अमेरिका के मध्य बहने वाली जलधारा क्या है? कोल्ड। ठीक है, धना बगरिया तथा शकरिया लोक नृत्य कस राज्य के प्रमुख लोक नृत्य, मतलब किस राज्य के प्रमुख लोक नृत्य? तो वह है राजस्थान के। लैंड ऑफ गोल्डन स्लिप ये किससे कहते हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। विश्व की सबसे गहरी गुफा एंटिया कनाडा, इसकी लंबाई कितनी है? तो 1500 मीटर है। तो आप सभी को पता होगा एंटिया कनाडा, इसकी लंबाई कितना है दोस्तों? सबसे गहरी गुफा है 1500 मीटर। नहरकटिया क्षेत्र किस राज्य में है? तो असम में स्थित है। चिहुआहुआ जस्ता व चांदी की प्रमुख खानें कहाँ हैं? तो वह मैक्सिको में है। कोरंडमा कोडरमा किस खनिज का खनन क्षेत्र है? तो यह अभ्रक का है और झारखंड में पाया जाता है। पर्वत शिखर ल्होत्से किस देश में है? तो यह नेपाल में स्थित है। तापीय संकुचन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो जे फ्रिज है। स्वीडन की राजधानी क्या है? तो स्टॉकहोम है। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी किस देश में तथा किस पर्वत श्रेणी में है? तो यह दोस्तों इडेकर एंडीज पर्वतमाला में स्थित है। आदम का पुल किस दो देशों के मध्य में स्थित है? तो भारत और श्रीलंका में। खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? पाकिस्तान व अफगानिस्तान के बीच। तुजू दर्रा भारत के किस क्षेत्र देश में जोड़ता है? तो मतलब तुजू दर्रा जो है म्यांमार और भारत को जोड़ता है। आप सभी को पता होगा दोस्तों भारत और म्यांमार के बीच जो है पड़ोसी देश है और कुछ दर्राओं के किसे कहते हैं आप सभी को पता होगा। बोमडीला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। किस दर्रे से होकर तीर्थयात्री मानसरोवर झील में दर्शन हेतु जाते हैं? तो माना दर्रा से। सिक्किम राज्य में कौन सा दर्रा स्थित है? तो नाथुला दर्रा तथा जेलेप दर्रा जो है स्थित है। बुर्जिल दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो पालघाट दर्रा जोड़ता है। थाल घाट और भोर घाट दर्रे किस पर्वतमाला में स्थित है? तो दोस्तों ये पश्चिमी घाट में स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? तो जम्मू कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र को जोड़ने वाला काराकोरम दर्रा सबसे ऊंचा है। श्रीनगर में गिलगित को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो बुलगिर दर्रा जो है जोड़ता है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो मेघना नाम से जानी जाती है। सांगपो नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? तो अरुणाचल प्रदेश से। रजत क्रांति का संबंध किससे है? अंडा और मुर्गियों से है। सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी पर बनती है? तो गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और मेघना नदी पर बनती है। तीनों मिलकर के बनाता है डेल्टा, सुंदरवन का डेल्टा। भारत में रेल मार्ग का सबसे बड़ा जाल किस राज्य में पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में दोस्तों सबसे बड़ा रेल मार्ग का जाल है। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी स्वर्ण उत्खनन की खान होमस्टेक किस राज्य में स्थित है? ठीक है, उसी तरीके से एंडीज पर्वतमाला दक्षिण अमेरिका के सर्वोच्च पर्वत चोटी है। कहाँ है ये? एंकांगुआ। विश्व की अधिकांश पठारी भागों में किस व्यवसाय की प्रावधानता पाई जाती है? तो उत्खनन। मेसेटा का पठार कहाँ स्थित है? स्पेन तथा पुर्तगाल में स्थित है। कनाडियन नेशनल रेल मार्ग है वह कहाँ से कहाँ तक जोड़ता है? तो दोस्तों ये हैलीफैक्स से वैंकूवर से जोड़ता है। उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? तो यह देहरादून में स्थित है। ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत और ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित है? तो दोस्तों ये यूएसए अमेरिका में स्थित है। अफ्रीका में उत्तमाशा आंतरिक की खोज का श्रेय किसे नाविक को जाता है? तो दोस्तों यह है बार्थोल्यूज डियास को जाता है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो वह है अरब का, जिसका क्षेत्रफल बत्तीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है। चिनाव नदी का उद्गम कहाँ है? तो ये है दोस्तों बारालाचा दर्रे के निकट में। भारत में कोयला प्रचुर मात्रा में कहाँ पाया जाता है? तो दोस्तों ये गोंडवाना क्षेत्र में पाया जाता है। भारत की सबसे ऊंची चोटी के टू, जिसे गाडविन ऑस्टिन कहते हैं, की ऊंचाई कितनी है? तो 8611 मीटर है। हीराकुंड परियोजना किस राज्य में तथा किस नदी पर स्थित है? तो उड़ीसा में महानदी पर स्थित है। रवांडा किस राजधानी, किसकी राजधानी है? तो किगाली की राजधानी रवांडा है। माउंट एंटना किस पर्वतमाला में स्थित है? तो दोस्तों ये सिसिली इटली में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों माले डार्लिंग नदी के किनारे बसा है। 3717 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पियारी ने ग्रीनलैंड की खोज की है। सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? मालिये एंजिला, तो इसे वेनेजुएला में स्थित है। एंजिल जलप्रपात के नाम से भी जिसे जानते हैं। डोडोमा किस देश की राजधानी है? तो तंजानिया की राजधानी जो है डोडोमा है। युगांडा की राजधानी क्या है? कंपाला। ठीक है, तो युगांडा की राजधानी किगाली भी है। किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है? तो 3 जनवरी को। एक देशांतर की सर्वाधिक दूरी न्यूनतम होती है भूमध्य रेखा पर। दहा जो दोस्तों दहाड़ता चालीसा क्या है? तो दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के पास का स्थान जहां तेजी पच जो है पवनें चलती है उसे ही दहाड़ता चालीसा के नाम से जाना जाता है। माओरी जनजाति का निवास कहाँ है? तो न्यूजीलैंड में है। तुंगभद्र तथा भीमा नदियाँ किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। मोटा छोटा नागपुर का पठार सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो पार्श्वनाथ है। भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर है जो कि राजस्थान में स्थित है। भाखड़ा नांगल परियोजना में मानव निर्मित झील को किस नाम से जाना जाता है? तो गोविंद सागर झील के नाम से जाना जाता है। ये भी बहुत ही सिंपल सा है, बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। किस ग्रह को लाल तारा की संज्ञा दी गई है? तो मंगल ग्रह को लाल तारा की संज्ञा दी गई है। उत्तरी अमेरिका में स्थित माउंट मैकिल किस पर्वत की चोटी है? तो रॉकीज पर्वत की जो है चोटी है। नीदरलैंड में समुद्र के लिए एक भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? तो मोल्डर के नाम से इसे जाना जाता है। तो ये भी है दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लंदन किस नदी के तट पर स्थित है? तो टेम्स नदी के तट पर स्थित है। भारत की सर्वाधिक गहरी खान कौन सी है? कोलार की खान है। भारतीय अंतरिक्ष शोध संस्थान इसरो कहाँ है? तो ये बेंगलोर में स्थित है। किस देश में घास के मैदान पर जो है पंपास कहलाते हैं? तो अर्जेंटीना के घास पंपास कहलाते हैं। देश में मौसम मानचित्र बनाने का प्रमुख कार्यालय किस नगर में स्थित है? तो पुणे में स्थित है। मचकुंड जल विद्युत परियोजना किस राज्य का संयुक्त उपक्रम है? तो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश संयुक्त मिलकर के मचकुंड जल विद्युत परियोजना बनाया गया है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल, हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो नंदा देवी है। भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है? तो वह है महाराष्ट्र है, बॉम्बे, आपको पता होगा। ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत तथा ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित है? तो ये अमेरिका में स्थित है। वृहद ज्वारा, ज्वार कब आता है? जब पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य एक सीध में होती है तब। दक्षिणी अमेरिका का कौन सा क्षेत्र जो है उस सब क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है? तो दक्षिणी अमेरिका का ब्राज़ील देश जो है सबसे बड़ा है। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाला शैल के छोटे टुकड़ों को, समूह को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं क्षुद्र ग्रह कहते हैं। अलमाटी बांध किस नदी पर है? तो अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर स्थित है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर जलाशयों का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो चंबल नदी पर किया गया है। जोजिला दर्रा किन किन को जोड़ता है? तो लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। एस्किमो लोगों द्वारा टुंड्रा क्षेत्र में बर्फ की सहायता से बनाए गए अर्धगोलाकार आवासों को क्या कहते हैं? तो इसे इग्लू कहा जाता है। आप सभी को पता होगा, सोशल साइंस में आपने पढ़ा होगा। नदियों के ज्वारमुखी के कीचड़ को वाले किनारे के साथ साथ हल्की हल्की सी जैतून रंग की वनस्पति और श्वसन मूल वाले ज्वारी वन क्या कहलाता है? तो ये ग्वार या फिर मैंग्रोव कहलाता है। बुम्बकूप कहाँ पाए जाते हैं? तो अवसादी शैल में बुम्बकूप पाया जाता है। हुअर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये कोलोराडो जो नदी है वहाँ पर बनाया गया है। वेस्ट बैंक नामक क्षेत्र किस नदी के पश्चिम में इस भूभाग का है? तो यह जॉर्डन का स्थित है। विश्व की सबसे शांत सीमा क्षेत्र के रूप में मानी जाने वाली 49 समानांतर अक्षांश रेखा किन दो देशों को अलग करती है? तो ये यूएसए और कनाडा को अलग करता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न। ओबरा परियोजना किस राज्य के ताप विद्युत परियोजना है? तो ये उत्तर प्रदेश की ताप विद्युत परियोजना है। किस देश में ट्यूलिप की खेती सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तो नीदरलैंड में ट्यूलिप की खेती जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध है। भारत में प्रथम जल विद्युत शक्ति की केंद्र की स्थापना कब और कहाँ किया गया है? तो 1902 में शिवा समुद्रम में किया गया है। भैंसा घीसी सिंगी नामक जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो नागालैंड में पाया जाता है। भारत का एक राज्य मणिपुर किस देश की सीमा पर स्थित है? तो यह म्यांमार की सीमा पर स्थित है। भारत का सर्वाधिक जल वर्षा वाला स्थान मासिनराम किस राज्य में है? तो मेघालय में है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा जो है भारत कौन से नंबर पर आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से? तो सातवां नंबर पर आता है। तो पहले नंबर पर कौन है दोस्तों? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। भारत के क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दो दशमलव चार दो प्रतिशत है।
भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत है। भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है स्थल की लंबाई। भारत की मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई कितनी है? तो छः हज़ार एक सौ किलोमीटर है। भारत के संपूर्ण तटीय भाग की लंबाई द्वीप समूहों सहित कितनी है? तो दोस्तों सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर है। भारत की स्थल सीमा कितने देशों के साथ मिलती है? तो सात देशों के साथ मिलती है, बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और पाकिस्तान, अफगानिस्तान। ठीक है, तो इसको याद रखिए आप। भारत की जलीय सीमा कितने देशों के साथ मिलती है? तो पांच देशों के साथ, पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश और म्यांमार। भारत की जल एवं स्थल दोनों सीमाएं कितने देशों के साथ मिलती है? तो तीन देश है, बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान। तो इस चीज़ को आप याद रखिए। इंदिरा कॉल किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन क्या है? तो सरक्रीक रेखा है। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है? बलांगू है। रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण कब किया गया था? तो पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को सर सी डी रेडक्लिफ के द्वारा किया गया था। भारत का निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है? तो वह है श्रीलंका। कर्क रेखा भारत के किस भाग से होकर गुजरती है? तो मध्य से, जिसमें राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम जो राज्य है वह शामिल है। कोलाब पॉइंट कहाँ पर है? तो यह मुंबई में स्थित है। पॉइंट कालीमेरे किस राज्य में स्थित है? तो यह तमिलनाडु में स्थित है। मैकमोहन रेखा कब निर्धारित की गई है? तो मैकमोहन रेखा उन्नीस सौ चौदह में शिमला समझौता के तहत मिलाई गई है। भारतीय उपमहाद्वीप में कौन-कौन से देश सम्मिलित है? तो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल व भूटान शामिल है। गुजरात के बाद किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो वह आंध्र प्रदेश की। भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? तो दोस्तों कितने राज्य हैं? वह नौ राज्य हैं। भारत व पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान तथा गुजरात। वैसे जम्मू कश्मीर जो है दोस्तों उसको राज्य की नहीं है, अब वो क्या हो गया, केंद्र शासित प्रदेश है। भारत व चीन की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन-कौन से आप जान सकते हैं? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश। भारत व म्यांमार की सीमा को स्पर्श करने वाला भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। भारत व बांग्लादेश की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन-कौन से हैं? मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय व पश्चिम बंगाल। हिमालय की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत है? तो प्लेट विवर्तन का जो सिद्धांत है वह प्रचलित है। भारत की कुल कितने राज्य पड़ोसी राज्य देशों से जुड़े हुए हैं? तो अठारह राज्य है पड़ोसी से मिला हुआ है। तीन और बांग्लादेश मतलब चीन और बांग्लादेश से घिरा भारतीय राज्य कौन सा है? तो वह दोस्तों त्रिपुरा है। तो इम्पोर्टेंट है ये तीन है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
शिमला से तिब्बत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो दोस्तों शिपकिला दर्रा जो है जोड़ता है। किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे छोटी है? तो गोवा की समुद्र तट सबसे छोटी है। संपूर्ण भारत के क्षेत्र मतलब कितने क्षेत्रफल मैदानी विस्तार है? तो लगभग चौवालीस प्रतिशत में मैदानी क्षेत्र है। काराकोरम पर्वत श्रृंखला का दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों कृष्णागिरी के नाम से इसे जाना जाता है। लघु हिमालय श्रेणी के ढलानों पर छोटे छोटे घास के मैदान होते हैं, क्या कहलाता है? सर्ग कहलाता है। हिमालय पर्वत की अराकनयोमा नामक चोटी किस देश में स्थित है? तो हिमालय की यह चोटी म्यांमार में स्थित है। शिवालिक श्रेणी का निर्माण कहाँ से हुआ है? तो दोस्तों ये सिनेजोइक काल में इसका निर्माण हुआ है। भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो यह अरावली पर्वत श्रेणी है। अरावली की पहाड़ियों की पूर्व की ओर से कौन सी नदी आती है? तो यह है बनास नदी, जो कि छत्तीसगढ़ से आती है। सा, आ, मतलब सबसे बड़ा हिमनद ग्लेशियर कहाँ है? तो यह सियाचिन है। कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? तो पश्चिमी घाटी है। भारत और म्यांमार के बीच कौन सी पर्वत श्रेणी सीमा का निर्धारण करती है? तो खासी, पटकोई और अराकानयोमा। ठीक है, इसको याद रखिए। भारत का उर किसे कहा जाता है? तो छोटा नागपुर का पठार को कहा जाता है। पश्चिमी घाट कहाँ पर विस्तृत है? तो दोस्तों तापी नदी से मुहाने से कुमारी अंततिक तक लगभग 1600 किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। दक्षिण भारत की ऊंची चोटी सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? तो वह दोदाबेट्टा है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है दोस्तों? तो वह है अन्नाईमुड़ी है, जिसकी ऊंचाई जो है लगभग दो हज़ार छः सौ छियानवे मीटर तक है। आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय भाग में कौन सी पहाड़ी है? तो दोस्तों महेंद्रगिरी की पहाड़ी है। भारत के पूर्वी समुद्री तट को कितने भागों में बांटा गया है? तो तीन भा, भागों में बांटा गया है, कोरोमंडल तट, गोलकुंडा तट तथा उत्तरी सरकार तट के नाम से। भारत की पूर्वी तट पर स्थित समुद्री जो प्रमुख बंदरगाह है उसे क्या नाम दिया गया है? पारादीप, उड़ीसा, कोलकाता, पश्चिम बंगाल, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, चेन्नई, तूतीकोरिन बंदरगाह। उसी तरीके से पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख लैगून कौन सा है? तो पुलिकट, चिल्का और केले। भारत के पश्चिमी तट में कितने भागों में बांटा गया है? तीन भाग में, कोंकण तट, केनरा तट और मालाबार तट। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह कौन कौन से हैं? कांडला, मरगुगुआ, मैंगलोर तथा जो है न्हावा शेवा। ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सैंडल पीक है, जो 730 मीटर ऊंचा है। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आंड्रेज है। दक्षिण अमेरिका में स्थलबद्ध देश कौन सी है? तो वह है पराग्वे और बोलिविया। कौन सा राज्य सेवन सिस्टम मतलब सेवन सिस्टर से नहीं है? तो सिक्किम, सिक्किम जो है सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है। आप इसको याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखते हैं दोस्तों इस वीडियो का अंतिम प्रश्न।
अंतिम प्रश्न है दोस्तों, गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो गोबी मरुस्थल जो है दोस्तों मंगोलिया व चीन में स्थित है। तो दोस्तों इस तरीके से हमने पूरे 200 क्वेश्चन को कवर किया है। तो 200 में से कितने क्वेश्चन आपको याद हुए कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर इसमें 200 में से प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों आप बिल्कुल करेक्ट आंसर पर टिक लगाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों जरूर लाइक कर दीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए, ठीक है। बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहिए दोस्तों, लगातार इसी तरीके का वीडियो आपको लगातार मिलने वाला है। तो बिल्कुल चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। Take care, all the best, जय हिंद।